किसान भाई राम राम, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। किसान भाइयों, इस वीडियो के माध्यम से आपको नामधारी कंपनी की टॉप थ्री टमाटर की वैरायटी के बारे में संपूर्ण जानकारी दूँगा। किसान भाइयों, इन वैरायटियों की पैदावार जो है वो काफ़ी अच्छी आपको देखने को मिलेगी। किसान भाइयों, अगर आप सितंबर में इनकी नर्सरी डालते हैं तो आने वाले समय में आपको उत्पादन भरपूर इस वैरायटी से मिलने वाला है। किसान भाइयों, नामधारी की ये तीनों वैरायटियाँ जो है, इनकी पौधे की हाइट चार से साढ़े चार फीट के आसपास ही रहती है, यानी आप बेड विधि द्वारा भी इसकी खेती आसानी से कर सकते हैं। किसान भाई, साथ में आपको इसके बीज की कीमत के बारे में जानने को मिलेगा, कौन-कौन से राज्य में इसकी खेती कर सकते हैं और किस प्रकार की मिट्टी में आप इसकी खेती कर सकते हैं। किसान भाई, बने रहे वीडियो में, वीडियो को पूरा देखें। वीडियो अगर पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। साथ में चैनल पर हमारे पहली बार हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। किसान भाई, खेती बाड़ी से जुड़ी सारी जानकारी आपको इस चैनल के माध्यम से समय समय पर मिलती रहती है। किसान भाइयों, चलिए शुरू करते हैं। किसान भाई, हमारे लिस्ट की जो पहले नंबर की वैरायटी है एन एस पचास तेरह। किसान भाइयों, बात करें इसके पौधे की हाइट की तो चार से पाँच फीट का एक पौधा इसका हो जाता है। फल का रंग गहरा लाल चमकदार होता है। किसान भाइयों, बात करें फल के वजन की तो इसका एक फल का वजन नब्बे से सौ ग्राम के आसपास का हो जाता है। किसान भाइयों, फल का आकार गोलाकार में होता है। आप पहली तोड़ाई पैंसठ से सत्तर दिन में इस वैरायटी की ले सकते हैं। किसान भाइयों, आप इसकी खेती सभी राज्य में कर सकते हैं, यानी भारत के सभी राज्य में इसकी खेती की जा सकती है। किसान भाइयों, बुआई का जो सही समय है खरीफ और रबी के मौसम में कर सकते हैं। अधिक पैदावार लेने के लिए आप इसकी नर्सरी September October में भी डाल सकते हैं। किसान भाइयों, बात करें दस ग्राम बीज की कीमत के बारे में तो आपको सात सौ रुपये के आसपास आपके मार्केट में ये वैरायटी मिल जाएगी। किसान भाई, लिस्ट के जो दूसरे नंबर की वैरायटी है एन एस पाँच सौ बानबे है। किसान भाई, बात करें पौधे के हाइट के बारे में तो साढ़े चार फीट के आसपास का इसका पौधा हो जाता है। साथ में काफ़ी घना होता है, काफ़ी जोरदार आपको झाड़ी वाला पौधा देखने को मिलेगा। किसान भाई, बात करें फल के कलर के बारे में तो किसान भाइयों, इसका जो फल का कलर होता है वो आकर्षक लाल कलर का होता है। फल का जो आकार है वो चपटा गोलाकार में होता है। किसान भाइयों, एक फल का वजन 80 से 90 ग्राम के आसपास का हो जाता है। साथ में काफ़ी ठोस वैरायटी है। वैसे ये तीनों वैरायटियाँ काफ़ी ठोस है, आप दूर यातायात के लिए भी इन वैरायटियों का उपयोग कर सकते हैं। किसान भाइयों, साथ में बात करें इस वैरायटियों में रोग बीमारी के बारे में तो आपको इसमें लीफ कर्ल वायरस के प्रतिरोधी ये वैरायटी देखने को मिलेगी। किसान भाइयों, इस वैरायटी की भी खेती आप भारत के किसी भी राज्य में कर सकते हैं, किसी भी प्रकार की मिट्टी में कर सकते हैं, चाहे काली मिट्टी हो, बलुई मिट्टी हो, बलुई दोमट मिट्टी हो, चिकनी मिट्टी हो, किसी भी प्रकार की मिट्टी में आप इसकी खेती बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। किसान भाइयों, बात करें बुआई का सही समय तो खरीफ और रबी के मौसम में ये वैरायटी आप लगा सकते हैं। अधिक पैदावार के लिए आप September October में भी इसकी खेती कर सकते हैं। किसान भाइयों, बात करें इसके बीज की कीमत के बारे में तो किसान भाइयों, तीन हज़ार बीज की पैकिंग आपको साढ़े चार सौ रुपये के आसपास आपके मार्केट में मिल जाएगी।
किसान भाइयों, हमारे लिस्ट की जो तीसरे नंबर की वैरायटी है वो ns526 है। किसान भाइयों, बात करें इसके पौधे की हाइट की तो साढ़े तीन से चार फीट के आसपास का इसका पौधा हो जाता है। किसान भाइयों, साथ में काफ़ी घना पौधा होता है। किसान भाइयों, बात करें इसके फल के कलर के बारे में तो इसका फल लाल चमकदार का होता है। एक फल का वजन 80 से 90 ग्राम के आसपास का हो जाता है। किसान भाइयों, बात करें फल के आकार की तो गोलाकार में इसका फल होता है। किसान भाइयों, नामधारी की ये वैरायटी भी काफ़ी अच्छी पैदावार देने वाली वैरायटी है। किसान भाइयों, साथ में इसकी पहली हार्वेस्टिंग आप पैंसठ से सत्तर दिन में ले सकते हैं, जो कि काफ़ी अर्ली वैरायटी है। किसान भाइयों, बुआई का सही समय September October में आप इसकी नर्सरी डाल सकते हैं। वहीं तीन हज़ार बीज की कीमत आपको साढ़े पाँच सौ रुपये के आसपास आपके मार्केट में मिल जाएगी। किसान भाइयों, ये तीनों वैरायटियाँ काफ़ी अर्ली हैं, जल्दी पककर तैयार होने वाली वैरायटी हैं और इनकी खेती आप September October में अगर करते हैं तो आपको निश्चित रूप से अच्छा पैदावार देखने को मिलेगी। किसान भाइयों, उम्मीद करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। चैनल पर हमारे पहली बार है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दें। किसान भाइयों, खेती बाड़ी से जुड़ी सारी जानकारी आपको इस चैनल के माध्यम से समय समय पर मिलती रहती है। किसान भाइयों, मिलते हैं अगली वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय जवान, जय।